एक प्रोजेक्ट बनाया, नाम रखा इसका ले आउट, ले आउट प्रोजेक्ट के अंदर मैंने एक प्रेम बनाया, ठीक है, प्रेम पैकेज का नाम रख लिया पैक, प्रेम का नाम रख लिया डैन, ठीक है अब यहां मुझे क्या करना है एक ही प्रेम के उपर एक प्रेम के उपर मल्टिपल पैनल से ओपन करांगे ठीक है लाइक मैंने क्या किया यहां एक जे मैंन्यू बार डाला ठीक है मैंन्यू बार डालने के बाद कुछ बटन एड़ कर दिये जरूरी नहीं है आप मैंन्यू एड़ करो आप बटन भी जे मैंन्यू एड़ कर सकते हैं यहां मैंने बटन उठाए एक बटन डाल दिया उस पर लिख दिया मैंने pink एक और बटन उठाया इस पे लिख दिया मैंने blue एक और बटन उठाया इस पे लिख दिया मैंने red एक और बटन उठाया इस पर लिख दिया मैंने ग्रीन ठीक है तो मैंने इस तरीके से चार बटन बना लिए ठीक है अब इसका मेरा लियाउट कैसा है बोडर दिख रहा है भी आपको आप क्या करो इसका लियाउट चेंज करके इस बार कार लियाउट कर दो गुरूप की जगह लियाउट का कार कर दो ठीक है अब कार लियाउट की क्या फंक्शनालिटी होती है जैसे की मेरी एक नोट बुक होती है और नोट बुक के ओपर में पन्ने चेंज करता रहता हूँ वही मुझे काम करना की कि प्रेम मेरा यही रहेगा जिस बटन पर क्लिक करूँगा उसके अगोडिंग पैनल चेंज हो जाएगा इसी लियाउट तो ठीक है तो अब इस पर काम करने के लिए आपने क्या किया नेक्स्ट यह पैनल आपको शो हो रहा है पैनल के लास्ट तेम बिताए था पैनल ब्राने के लिए ठीक है पैनल उढ़ाया और आपने यह कंटेंट प्रेंट पे डाल जिए एक पैनल दूसरा पैनल तीसरा पैनल और यह फॉर्स पैनल डाल दिए ठीक है अब एक एक करके समझो करना क्या है मैंने पैनल 1 पहले पैनल पे क्लिक किया ठीक है उसका नाम चेंज करा पैनल को लोकल से इंस्टांस बनाया ठीक है और पैनल प्र पे कुछ कलार कर दिया फिंग मैंने Chi ठीक है मैंने दूसरा पैनल पे क्लिक किया दूस्रे पैनल के नाम पीटु कर दिया उसको इंस्टांस बनाया और उसका बेक्गराउंड कलर कर दिया ब्लू ठीक है मैंने फिर से तीसरा पेनल पे क्लिक किया, नाम चेंज किया, इंस्टांस बनाया and color कर दिया इस बार red, मैंने last fourth one पेनल पे क्लिक किया, नाम रख दिया P4, इंस्टांस बनाया, coloring इस बार कर दी, green, चारो फोर मेरे set हो गए, चारो फोर मेरे इंस्टांस हो गए, पैनल, और चारो पैनल वो कैसा कर रखा है मैंने, क्या बोलते हैं उसे, नेम, P1, P2, P3, P4, ठीक है, अब P1, P2, P3, P4 करने का reason क्या था, थोड़ा सा समझना इस चीज़ को गोर देना, आपने अभी क्या करना है, source पे जाना है, प्रोग्रामिंग पे, यानि कि this one, ठीक है, आप प्रोग्रामिंग पे गए, तो आपने देखा जो पैनल बनाएते, P1, P2, P3, और P4, आपको शोग हो रहे हैं, तो यह इंटर्नली इतना बड़ा नेम दे रखा है नहीं का यह, आपने नेम चेंज करने हैं, लाइक, पहले कराम T1 रखते हैं, दूसरे का T2, तीसरे का T3, और लास्ट का T2, पैनल कराम चेंज कर दिए, अब आपकी नेट थी, कि मैं जिस कलर के बटन पे क्लिक करूं, वो कलर ओपन हो जाए, और मेरा पैनल वही रहे, फ्रेम मेरा वही रहे, तो मैंने कहा दिया, पिंक पे डबल क्लिक किया, क्या प्रोग्रामिंग करनी है, यहाँ पर देख लो, ले आउट कौन चाहा है मेरा, काड ले आउट, C is equal to, काड ले आउट, ठीक है, काड ले आउट, अभी पहले समझ लोगी है, हो क्या रहा है, फिर उसके बाद आपको समझ में आएगा, अभी आपने मेरे डिजाइन पे चलके एक चीद दिखाता हूँ, यह मैंने चार पैनल बनाए थे, इन चार पैनल को कहा पे रखा था, काड ले आउट, सारे पैनल मेरे कंटेंट पैनल पे पड़े हुए थे, ठीक है, अभी मैंने सोर्स में गया, और मैंने सोर्स में क्या करा, काड ले आउट, सी इगल टू काड ले आउट, और कंटेंट पे इन डोट गैट ले आउट, यानि कंटेंट पे इन पे जितने भी पैनल पड़े होंगे, अब उन सब का रेफरेंस आ गया हो गए, सी के पास, ठीक है, अब मुझे क्या कराना है, पैनल शो कराना है, सी डोट, शो, कहां से उठाना है पैनल, कंटेंट पे इन से उठाना है, क्या नाम था पैनल का, टी वन, समझना आया, बस ये दो लाइन का कोड करना है, अब इसी को कोपी पेस्ट करते चले जाओ बटन पे, ती बन था पिंक के लिए ब्लू के लिए था टीटू तो यहां बस टीटू खोल दो तो रैट के लिए था टीछी यहां टीछी ओपन कर लो और Green के लिए था T4 यहां किपो क्लिर? रन करके देखो हीज़ों से अभी बाइडिफरॉल Pink का रहा है Blue पे Click किया Blue ओपन हो गया Red पे Click किया Red ओपन हो गया Green पे Click किया Green ओपन हो गया दोबारे से Pink पे Click किया Pink ओपन हो गया डिलियर फ्रेम आपका एक ही एक एक फ्रेम आपका एक ही है यह पर जिस पर किलिक कर रहे हो वह आपका चेंज हो जारए है एक फ्रेम पे आपने पैनल चेंज करने है एस पर रिक्वार्मेंट क्लियर जैसी आपकी रिक्वार्मेंट है इसकी अगोर्डिंग आप वैसा गाम कर सेखो